देश की राजधानी दिल्ली में हाई प्रोफाइल चोरी से पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है, जहां दीवार में सुराख कर चोरों ने एक ज्वेलरी शोरूम का पूरा खजाना खाली कर दिया। एक दो नहीं बल्कि शोरूम का लॉकर तोड़कर 25 करोड़ रुपए का ज्वेलरी ले उड़े। 72 घंटों की छानबीन के बाद पुलिस को एक बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पुलिस ने Chhattisgarh के दुर्ग से दो बदमाशों को गिरफ्तार किया है। इनमें से एक बदमाश शातिर चोर बताया जा रहा है, जिसके पास से पुलिस भारी मात्रा में गहने भी बरामद कर चुकी है। एसपी बिलासपुर संतोष सिंह ने बताया कि दुर्ग में एक आरोपी से 12,50,000 रुपए नकद और 18 किलो से अधिक सोना और हीरे जब्त किए गए हैं।
दुर्ग में एक रात को रेड की कार्रवाई की गई थी, जिसमें एक चोर लोकेश श्रीवास को पकड़ा गया। बेसिकली उसके खिलाफ हम लोग के 7-8 चोरियों के मामले बिलासपुर में अलग अलग थानों में दर्ज थे। कल उसके एक साथी को पकड़ा गया था कवर्धा से, जिसके साथ 23 लाख का सामान, ज्वेलरी और कैश मिला था। जब पकड़ा गया, लगभग 12.5 लाख जो कैश है उसके घर से मिला है। और चेक करने के बाद दिल्ली में एक काफ़ी बड़ी चोरी हुई थी। उस चोरी के भी लगभग जो 18.5 किलो सोना, डायमंड ज्वेलरी भी मिला है। delhi police भी टीम भी पहुंची हुई थी।
बता दें कि दिल्ली के भोगल ज्वेलर्स में रविवार को एक ज्वेलर्स शोरूम से 25 करोड़ की चोरी हुई थी। दुकान मालिक ने बताया कि रविवार की रात ज्वेलरी शोरूम के मालिक ने दुकान अच्छी तरह से लॉक किया था। सोमवार को दुकान बंद थी। मंगलवार को सुबह जब शोरूम मालिक अपनी शोरूम में पहुंचे तो पैरों तले जमीन खिसक गई। शोरूम की दीवार में स्ट्रॉन्ग रूम के पास बड़ा छेद दिखाई दिया। तभी किसी अनहोनी की आशंका हो रही थी और अंदर जाते ही उन्होंने अपना माथा पीट लिया।
शोरूम के मालिक हैं, उनसे बातचीत कर लेते हैं। दोनों चोर गिरफ्तार हो गए हैं, पुलिस ने बहुत अलग अलग टीमें बनाई, गश्त लगाई, उस पर आपका क्या कहना है?
मैं बहुत बहुत आभारी हूँ पुलिस का, delhi police का, वहाँ की पुलिस का और मीडिया का और अपने बाजार का, अपने रिश्तेदारों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं। और अभी तक जो हमें पता नहीं लगा कि भाई क्या है, हमें कोई किसी से पुलिस ने नहीं बताया। जब सामान आ जाएगा तो हमें पता लगेगा।
बताया जा रहा है कि दुकान में बेसमेंट के लिए जो रास्ता जाता है उसमें सेंध कर चोर शोरूम के स्ट्रॉन्ग रूम तक पहुंचे थे। पुलिस को शक है कि ये चोरी रविवार को हुई है। पुलिस के मुताबिक छत और दीवार में छेद करने के बाद चोर अंदर पहुंचे। उन्होंने तसल्ली से इस चोरी के वारदात को अंजाम दिया, क्योंकि चोर सोना चांदी के ज्यादातर कीमती सामान चुन चुन कर उठा कर ले गए। फिलहाल Chhattisgarh की बिलासपुर पुलिस ने दुर्ग से दो बदमाशों को पकड़ लिया है, जिनसे पूछताछ भी शुरू कर दी गई है। उम्मीद है कि जल्द ही इस हाई प्रोफाइल चोरी के पूरे रहस्य पर से पर्दा उठेगा और इस महाचोरी में शामिल एक एक चोर सलाखों के पीछे होगा।